आप सब उमीद करती हूं आप ठीक होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं स्वीट रोल जिसके लिए हमें चाहिए चार स्लाइस ब्रेड हाफ प्याली है हमारे पास दूद की मलाई एक प्याली है हमारे पास लिकवर दूद दस बदाम है हमारे पास बरी कटे हुए एक छोटा कप है सुका दूद हाफ कप है हमारे पास चीनी चार अदद है हमारे पास इलाइची सुका दूद हमने डाल लेना है पैन में उसके बाद चीनी मिक्स करेंगे फ्लेम हमने ओन नहीं करनी दूज डाल कर अच्छी तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे उसके बाद हमने फ्लेम ओन करनी है अब हम इसमें रूप के मुलाई शामिल करेंगे सारी चीज़े हमने डाल दी है अब हम लाची डालेंगे और बादाम और फ्लेम को हम ओन करनेंगे बादाम हमने अड़ कर दी है हलकी आज़ पर हमने इसको पकाना है अच्छे तरह के से थोड़ा सा गाड़ा होने देंगे फिर हम इसमें से लिकवर्ड आदा निकाल लेंगे लिकवर्ड हमारा गाड़ा हो चुका है हम हाफ नकाल लेंगे और हाफ का हम खोया बनाएंगे इसको अच्छे तरीके से हम गाड़ा करेंगे और इसका खोया बनाएंगे जो हम आपको रोल में बताएंगे कैसे लगाएंगे इसको ज्यादा हम सफ्ट नहीं करेंगे जितना सॉफ्ट होगा उतना ही ब्रेड में सही लगेगा और जैका भी अच्छा होगा हमाया खोड़ा है त्यार है यह देखें कितना जबरदस बाइंगे खोया हमारा रेडी है बिल्कुल हमने अच्छंडग होने के लिए रख दिया है अब हम आपको स्लाइज काट के दिखाएंगे उसमें कैसे हमने लगाने यह देखें वी पर हमने यह किनारे तार लेने हैं स्लाइज का हमने उतार लिया है किनारा यह देखें इसका हम किसी दिन आपको ब्रैड क्रॉम बनाना बताएंगे किनारी हमने उतार लिया हमने इसको अच्छे तरीके से बेल लेना है यह देखें हमने बेली हैं अब आपको दिखाएंगे इसमें जो हमने खोया बना के रखा था वो हम इसमें लगाएंगे अब हम इसमें खोया लगाएंगे आप ज़रूर ट्राइ करें अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें ताके हमारी आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें ऐसे हमने इसको रोल कर लेना है यह देखें खोया लगाकर रोल हमने रेडि कर ली है अब आमको सर्वर करकर बताते हैं रोल हमारे रेडि है अब हम आप इसके कर लिकवड बताएंगे कैसे डाल लेगा अब हम इसको कुछ देर के ली ठंडा करेंगे भीस मिनट के लिए फिर गाम सर्फ करेंगे झाल झाल